नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इसमें मैं बात करने वाला हूं राजनीति में क्या ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपका काबिल होना, आपकी काबिलियत, या आपका प्रसिद्ध होना, आपके नाम का होना, आपका फेमस होना। और ये सवाल एक साथी ने पूछा और उन्होंने ये भी कहा कि सर वीडियो में मेरा नाम लीजिएगा। जनरली मैं नाम लेना रिकमेंड नहीं करता, बट उन्होंने खुद कहा है। अमित उपाध्याय हैं ये, उत्तर प्रदेश से, उन्होंने कहा कि ये सवाल मेरी तरफ से पूछिएगा। आ, तो ये सवाल तो सभी का हो सकता है, बट मुझे लगा कि ये सवाल पर वीडियो बनानी चाहिए, मुझे गाइड करना चाहिए। और अमित जी, आपने कहा था, मैंने आपका नाम ले लिया है। जनरली मैं नाम लेना रिकमेंड नहीं करता हूँ किसी का भी, क्योंकि वो सवाल जनरल सवाल हो तो मैं वीडियो बनाता ही हूँ, तो बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होगा ही। खैर, टॉपिक पर आते हैं। क्या चीज ज्यादा महत्वपूर्ण है, काबिलियत ज्यादा जरूरी है या प्रसिद्ध होना ज्यादा जरूरी है? अब अफसोस की बात यह है कि हमारे यहाँ जो चुनाव होता है, अगर चुनावी राजनीति की बात करें तो चुनाव किस चीज का चुनाव है? चुनाव काबिलियत का चुनाव नहीं होता है। आप कितने काबिल हैं या काबिल हैं भी या नहीं है, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता चुनाव में, क्योंकि हमारे यहाँ चुनाव प्रसिद्धि के आधार पर होता है। पॉपुलर मैंडेट कहा जाता है। जो ज्यादा प्रसिद्ध होगा उसके चुनाव जीतने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। लेकिन क्या चुनाव जीत लेना ही काबिलियत है या काफी है, या चुनाव जीत लेना ही सफलता है राजनीति में? नहीं, ये तो एक पार्ट है राजनीति का, इसके अलावा बहुत सारे पार्ट हैं। बैक एंड पॉलिटिक्स में बहुत सारी ऑप्शंस हैं, फ्रंटल पॉलिटिक्स में भी बहुत सारी ऑप्शंस हैं, और उन सारी ऑप्शंस के लिए काबिल होना ज्यादा जरूरी है। यकीनन आप चुनाव जो जीतेंगे वो प्रसिद्धि के आधार पर जीतेंगे, लेकिन काबिलियत के आधार पर अगर प्रसिद्धि मिलेगी तो चुनाव जीतने की संभावना ज्यादा होगी, जीतने के बाद जीतते रहने की संभावना ज्यादा होगी, कुछ अच्छा काम कर पाने की संभावना ज्यादा होगी। आप पार्टी पर ज्यादा डिपेंड नहीं रहेंगे, पार्टी आप पर निर्भर रहेगी, क्योंकि आप काबिल हैं। यदि आप काबिल नहीं हुए और केवल प्रसिद्धि के आधार पर, केवल पॉपुलैरिटी के आधार पर आपने टिकट ले लिया और आप चुनाव जीत गए, या पैसे के आधार पर या किसी और संबंधों के आधार पर आप टिकट ले आए और आप चुनाव जीत भी गए, तो भी अगली बार आप कैसा परफॉर्म करेंगे या उन पांच साल में आप कैसा परफॉर्म करेंगे जब आप काबिल नहीं होंगे तो। और जब आप काबिल होंगे तो आपकी परफॉर्मेंस अलग होगी। आपको अगर अपने अधिकार पता होंगे, अपने कर्तव्य पता होंगे, यदि आपको कल मंत्री बना दिया जाता है केंद्र में या राज्य में, तब तब आपके क्या अधिकार, क्या कर्तव्य होते हैं। यदि आप विधायक बनते हैं, यदि आप सांसद बनते हैं, तो आपके पास कितना अधिकार है, आप क्या-क्या काम करा सकते हैं। यदि आपको इन सब की जानकारी नहीं होगी और सही जानकारी नहीं होगी तो ना तो आप काम कर पाएंगे, और कई बार अधिकारी आपकी इस जानकारी ना होने का फायदा उठाते हैं। जी हाँ, मैंने नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे नेताओं को जानता हूं, मंत्रियों को जानता हूं जो ज्यादा काबिल नहीं थे और वो मंत्री और नेता बन गए, सांसद विधायक बन गए। अब बन तो गए, लेकिन उन्हें काम नहीं करने दिया गया। उन्हें वो काम करवा दिए गए जो नहीं करने चाहिए थे, उनसे वो काम नहीं करने दिया उनको जो वो कर सकते थे, जो उनके अधिकार क्षेत्र में आता था। और अधिकारी तो बच जाते हैं, आपको पता है, फंस जाते कौन है? नेता, क्योंकि नेताओं को तो हर बार पाँच साल में चुनाव में जाना होता है, तो आरोप लग गए, वो आरोप लग गए तो जनता तो ये मानती नहीं कि सही आरोप है, सच है, झूठ है, कोर्ट जब साबित करेगा तब करेगा, लेकिन अभी तो आरोप लग गया, क्योंकि आप अपराधी हैं या नहीं है ये कोर्ट तय करेगा, लेकिन आप आरोपी तो बन गए, और आरोप तो निराधार भी लगाया जा सकता है, आधार है या नहीं वो तो बाद में तय होगा। लेकिन यदि आप काबिल हुए, आप में काबिलियत हुई, तो आप ऐसे आरोपों का डटकर सामना कर सकते हैं, लॉजिकल जवाब दे सकते हैं। आप ऐसी स्थिति ही ना पैदा होने दें कि आप पर इस तरह के आरोप, एलिगेशन लगाए जाएँ जो काम आपने गलत किया ही नहीं है। या अगर आपको काबिलियत होगी, पता होगा, तो शायद आप गलत काम करने से बच जाएँगे। लेकिन राजनीति में यह कहना कि सफल होने के लिए केवल प्रसिद्धि जरूरी है, ऐसा मैं नहीं मानता। हाँ, चुनाव जीतने के लिए प्रसिद्ध होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये प्रसिद्धि का ही चुनाव है। अफसोस है कि काबिलियत का चुनाव नहीं है, काबिलियत का चुनाव नहीं होता, होना चाहिए था। हमारे यहाँ पर केवल प्रसिद्धि का चुनाव होता है। यदि आप प्रसिद्ध हैं तो मान लिया जाएगा आप काबिल भी हैं। राजनीति में काबिलियत का पैमाना प्रसिद्धि ही रह गया है। यदि आप प्रसिद्ध हैं तो आप काबिल मान लिए जाएँगे। लेकिन ये सिर्फ चुनाव जीतने की राजनीति की बात कर रहा हूं। बाकी राजनीतियों में, बाकी राजनीति के अलग अलग स्तरों पर, फ्रंटल पॉलिटिक्स में, बैक एंड पॉलिटिक्स में काबिलियत बहुत ज्यादा मायने रखती है। यदि आपके पास काबिलियत नहीं हुई, आप टीम नहीं बना पाएँगे। काबिलियत नहीं हुई तो आप पार्टी पर डिपेंड रहेंगे। काबिलियत नहीं हुई तो आपका मिसयूज किया जाएगा। काबिलियत नहीं हुई तो आपको अपने अधिकारों के बारे में जानकारी नहीं हुई तो आपके अधिकारों का आप यूज नहीं कर पाएँगे। यदि काबिल नहीं हुए, काबिलियत नहीं हुई तो पद पर पहुँच जाने के बाद पद की इमेज को कम कर देंगे, पद की गरिमा घट जाएगी। जबकि होना यह चाहिए कि जब काबिल व्यक्ति पद पर पहुँचे तो पद की गरिमा भी बढ़ जाए। एक और चीज है, जब काबिलियत की बात की जाती है तो कोई व्यक्ति किसी पद के काबिल है या नहीं है, ये भी पद लेने के बाद ही पता चलता है। पहले तो कोई नहीं बता सकता कि कोई व्यक्ति सांसद बनने के लायक है कि नहीं है, मंत्री बनने के लायक है कि नहीं है। कुछ बेसिक गुणों को देखा जा सकता है, लेकिन उन गुणों के होने के बाद भी वो चीजों को सही करेगा या खराब करेगा। कई बार बड़ी-बड़ी बातें विपक्ष में जब नेता रहते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, हम सत्ता में आएँगे, हम रोजगार दे देंगे, हम ये कर देंगे, हम इकोनॉमी को बढ़ा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन जब जाते हैं पता चलता है उन्हें काम ही नहीं करना था, वो काबिल नहीं है, तो फिर रोजगार भी नहीं दे पाते, इकोनॉमी को भी खराब कर देते हैं और फिर जनता को बरगलाने के लिए इधर उधर के मुद्दे लेकर के आते हैं। उससे देश का ना तो भला होगा ना आपका भला होगा। और राजनीति में आने का उद्देश्य यदि आपका केवल नाम, सत्ता, पैसा ही है तो काबिलियत नहीं भी है तो चल जाएगा। लेकिन यदि आपका उद्देश्य कुछ अच्छा करना है, कुछ सार्थक करना है, कुछ अपना नाम, अपने परिवार का नाम, कुछ अपने समाज का कुछ कल्याण करना है, तो काबिलियत भी हासिल करिए। कम से कम जो बेसिक गुण है, बेसिक रिक्वायरमेंट है, जो मिनिमम रॉ मटेरियल चाहिए, उतने गुण तो आपके अंदर होने ही चाहिए, ताकि आप सफल राजनेता कहला पाए, ना कि केवल एक सांसद या एक विधायक बनकर के रह जाए।
वो मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या होती है, किस स्तर पर क्या होगी, क्योंकि हर स्तर के लिए अलग अलग होगी। आप सांसद का चुनाव लड़ेंगे तो अलग होगी, विधायक का चुनाव लड़ेंगे अलग होगी, स्टेट लेवल पॉलिटिक्स में अलग होगी, सेंट्रल लेवल पॉलिटिक्स में अलग होगी। तो जिस भी स्तर पर आप चुनाव लड़ना चाहें तो आप उसके बारे में जानकारी इकट्ठा करिए, जहां से भी मिल सकती हो। और आजकल तो इंटरनेट का जमाना है, मैंने भी बहुत सारी वीडियोस डाली हुई हैं कि राजनेता में क्या-क्या गुण होने चाहिए, किन-किन चीजों के बारे में उसको जानकारी होनी चाहिए, क्या मिनिमम काबिलियत होनी ही चाहिए, क्वालिफिकेशन की बात नहीं कर रहा, काबिलियत की बात कर रहा हूं, क्या मिनिमम काबिलियत होनी ही चाहिए ताकि वो व्यक्ति सफल राजनेता बन पाए, राजनीति का शिकार होने से बच पाए, राजनीति में आगे बढ़ करके कुछ अच्छा कर पाए, कुछ सार्थक कर पाए। तो मैंने इस वीडियो में बताने की कोशिश की और जैसा अमित जी का सवाल था उसके जवाब देने की कोशिश भी की। आप में से भी किसी का कोई डाउट है, कुछ और पूछना चाहते हैं, किसी और विषय पर वीडियो चाहिए तो आप वीडियो के कमेंट में लिख सकते हैं, हमारे नंबर मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उन पर भी बात कर सकते हैं। मुझसे बात करना चाहें तो डायरेक्ट दो चार पांच मिनट बात करनी हो डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपको आगे भी गाइड करता रहूं। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।